इस वीडियो में हम लोग क्लास सिक्स एनसीईआरटी हिस्ट्री का चैप्टर वन पढ़ने वाले हैं। चैप्टर वन का नाम है क्या, कब, कहाँ और कैसे। देखिए, इस चैप्टर को हम लोग कैसे पढ़ेंगे? इस चैप्टर में जो भी अनावश्यक चीज़ें हैं उसको छोड़ते जाएँगे। जो एग्ज़ाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है बस वही पढ़ेंगे। अगर आपको अनावश्यक चीज़ें पढ़ने में इंटरेस्ट है तो आप किताब पढ़ सकते हैं। तो देखिए, एकदम शुरुआत से स्टार्ट करते हैं। देखिए, इतिहास किसको कहते हैं? अतीत के अध्ययन को इतिहास कहते हैं। इतिहास में जो इति है ना, इसका मतलब होता है बीती हुई, और हास का मतलब होता है घटित हुई घटना। तो अगर आपसे कोई पूछेगा कि इतिहास किसे कहते हैं तो कहेंगे कि अतीत का अध्ययन को इतिहास कहते हैं। उसके बाद एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, इतिहास का जनक किसे कहा जाता है? इतिहास का जनक, तो इतिहास का जनक कहा जाता है हेरोडोटस को। हेरोडोटस को याद कैसे रखेंगे? एच से हिस्ट्री और एच से हेरोडोटस, तो एच एच क्या है? कॉमन है। हेरोडोटस का जन्म तुर्की में हुआ था। ये एक यूनानी इतिहासकार थे। उसके बाद हम आगे पढ़ते जाएँगे, जैसे जैसे चैप्टर में टर्म आता जाएगा उसी तरह हम लोग पढ़ेंगे। तो इतिहास को कितने भागों में बांटते हैं, पाषाण काल क्या होता है, ये सारी चीजें पढ़ेंगे आगे। जैसे जैसे कोई भी टर्म आता जाएगा उसी तरह बताते जाएँगे। तो चलिए अब देख लेते हैं किताब में क्या लिखा लिखा हुआ है, कैसे पता लगा कल क्या हुआ था, कैसे हम पता लगा सकते हैं। तो रेडियो सुन सकते हैं, टेलीविजन देख सकते हैं और अखबार पढ़ सकते हैं। आगे लिखा हुआ, अतीत के बारे में हम क्या जान सकते हैं। तो अतीत के बारे में हम लोग बहुत कुछ जान सकते हैं, जैसे लोग क्या खाते थे, कैसे कपड़े पहनते थे, किस तरह के घरों में रहते थे और अपना जीवन यापन करने के लिए क्या करते थे। ठीक है, शिकार करते थे कि क्या करते थे। देखिए, आखेटक कहते हैं किसको? शिकारी को। तो ये आप याद रखिएगा, आखेटक कहते हैं शिकारी को, और आखेट करना मतलब शिकार करना। ठीक है, तो लोग अपने जीवन यापन के लिए क्या करते थे? शिकार करते थे, पशुओं को पालते थे, खेती करते थे। ठीक है, और राजा अपना जीवन यापन कैसे करते थे, कौन कौन से राजा थे, किस किस क्षेत्र में थे, कितने समय तक रहे, ठीक है, और लोग क्या क्या रोजगार करते थे, ये सब हम जान सकते हैं। और क्या जान सकते हैं कि बच्चे कौन कौन से खेल खेलते थे, कौन सी कहानियां सुनते थे, कौन से नाटक देखते थे और कौन कौन से गीत गाते थे। इस तरह से बहुत सी जानकारियां हमें इतिहास से मिलती हैं। आगे बोला जा रहा है लोग कहाँ रहते थे। बोला जा रहा है कि पृष्ठ टू में नर्मदा नदी का पता लगाओ। तो आगे देख लेंगे, आगे जो पेज आएगा तो उसमें देख लेंगे। अभी तो वन चल रहा। कई लाख वर्ष पहले से लोग इस नदी के तट पर रह रहे हैं। किस नदी के तट पर? नर्मदा नदी के तट पर।
तो जो भी प्राचीन काल में नगर, शहर, गाँव बसे वो सब नदी के किनारे ही बसे हैं, क्योंकि नदी का तो बहुत काम है, बिना पानी के तो कुछ होता नहीं है। यहाँ रहने वाले आरंभिक लोगों में से कुछ कुशल संग्राहक थे। संग्राहक मतलब क्या? जमा करने वाले, संग्रह करने वाले। जैसे अभी हम लोग क्या धन जमा करते हैं तो हम सभी को कहा जाएगा धन संग्राहक। तो उसी तरह वो सब क्या थे? कुशल संग्राहक थे, जो आसपास के जंगलों की विशाल संपदा से परिचित थे। तो सब जानते थे कि आसपास के जंगल में ना क्या क्या मिलेगा। वे अपने भोजन के लिए जड़ों, फलों तथा जंगल के अन्य उत्पादों का यहीं से संग्रह किया करते थे। तो पेड़ पौधे के लगभग सभी चीजें हम सब खाते हैं, सभी भाग खाते हैं। अगर जड़ की बात करें तो मूली हो गया, गाजर हो गया, शकरकंद हो गया। अगर भूमिगत तना की बात करें तो क्या हो गया, आलू हो गया, प्याज हो गया, ठीक है, अदरक हो गया, ये सब। उसके बाद अगर तना की बात करें जो जमीन के ऊपर होता है तो ईख हो गया। पत्ता में क्या हो जाएगा, पालक हो गया, साग हो गया, ठीक है, पोई का पत्ता हो गया। अगर फूल की बात करें तो जैसे क्या हो जाएगा, भेड़ का फूल वो खाते हैं। इस प्रकार से लगभग हम पेड़ पौधे के सभी चीजें खा लेते हैं। तो उस समय के लोग तो खाते ही होंगे। वे जानवरों का आखेट यानी शिकार भी करते थे। आगे बोला जा रहा है, अब तुम उत्तर पश्चिम की सुलेमान और किरथर पहाड़ियों का पता लगा। तो देखिए यहाँ पर क्या आ गया, उत्तर पश्चिम आ गया, दिशा आ गया। तो दिशा पढ़ लेते हैं, जिनको पता है वो आगे वीडियो को बढ़ा सकते हैं। देखो ऊपर क्या है, नॉर्थ, नीचे है साउथ, इधर है ईस्ट, इधर है वेस्ट, ठीक है। नॉर्थ और वेस्ट के बीच में रहेगा तो इसको कहेंगे नॉर्थ वेस्ट कहेंगे, ठीक है। नॉर्थ और ईस्ट के बीच में रहेगा तो नॉर्थ ईस्ट कहेंगे। साउथ और ईस्ट के बीच में रहेगा उसको कहेंगे साउथ ईस्ट, और साउथ और वेस्ट के बीच में रहेगा उसको कहेंगे साउथ वेस्ट। तो ये कहाँ है, उत्तर पश्चिम। तो उत्तर और पश्चिम के बीच में रहेगा, तो उत्तर ये है, पश्चिम ये है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये हो गया उत्तर पश्चिम। तो इस दिशा की बात हो रहा है। क्या बोला जा रहा है कि उत्तर पश्चिम की सुलेमान और किरथर पहाड़ियों का पता लगाओ, तो ये भी पता लगा लेंगे। आगे देखते हैं, इस मानचित्र में पता लगाएंगे। तो बोला जा रहा है अब तुम उत्तर पश्चिम की सुलेमान और किरथर पहाड़ियों का पता लगा, तो पता लगा लेंगे इसमें, ठीक है। जब मैप आएगा ना तो सारा पता लगा लेंगे। आगे बोला जा रहा है इसी क्षेत्र में, इसी क्षेत्र में कुछ ऐसे स्थान हैं जहां लगभग 8000 वर्ष पहले सबसे पहले गेहूं और जौ जैसी फसलों को उपजाना आरंभ किया। कौन सा फसल? गेहूं और जौ। उन्होंने भेड़, बकरी और गाय बैल जैसे पशुओं को पालतू बनाना शुरू किया। अगर पूछेगा कि सबसे पहले वो किस जानवर को पालतू बनाना शुरू किया तो कुत्ता। और बाकी भी जानवर भी थे, भेड़, बकरी, गाय, बैल, इस तरह से बहुत सारे जानवर थे। ये लोग गांव में रहते थे। उत्तर पूर्व में गारो तथा मध्य भारत में विंध्य पहाड़ियों का पता लगा। ये कुछ अन्य ऐसे क्षेत्र थे जहां कृषि का विकास हुआ। यहाँ सबसे पहले चावल उपजाया गया। वे स्थान विंध्य के उत्तर में थे। तो देखिए ये सारा स्थान हम पता लगाते हैं मैप में।
मानचित्र वन में क्या क्या बोल रहा था पता लगाने के लिए? सबसे पहले बोल रहा था कि नर्मदा नदी का पता लगाइए। तो देखिए नर्मदा नदी यहाँ पर है, ठीक है। उसके बाद बोल रहा था कि उत्तर पश्चिम दिशा में, उत्तर पश्चिम दिशा कौन है? उत्तर और पश्चिम के बीच में रहेगा, तो इस ये दिशा हो जाएगा, ठीक है। तो बोल रहा था कि भारत के उत्तर पश्चिम दिशा में किरथर और सुलेमान पहाड़ी का पता लगा, ठीक है। तो यहाँ पर है। और क्या बोला जा रहा था ना कि किरथर और सुलेमान पहाड़ी के बीच में ना एक मेहरगढ़ जगह है जहां पर गेहूं और जौ उपजाया जाता था, ठीक है। सबसे पहली बार है ना गेहूं और जौ यहीं पर उपजाया गया था, लगभग 8000 ईसा पूर्व, ठीक है ना, लगभग 8000 ईसा पूर्व। देखिए ईसा मसीह के जन्म को ना हम लोग मानते हैं जीरो, ठीक है। अभी क्या चल रहा है 2022, तो जीरो से क्या है 2022 आगे है, यानी ईसा मसीह का जब, जब जन्म हुआ था ना उससे हम लोग क्या है 2022 आगे हैं। और यहाँ पर खेती कब हुआ था गेहूं और जौ का? कहाँ? मेहरगढ़, किरथर और सुलेमान पहाड़ी के बीच में, लगभग 8000 ईसा पूर्व, ठीक है। यानी ईसा मसीह का जब जन्म हुआ था ना, इसको जीरो ले रहे हैं, तो इससे क्या है 8000 साल पहले, तो इसको बोलते हैं ईसा पूर्व। तो आप जोड़ सकते हैं कि आज से कितना साल पहले, तो 8000 में अगर हम 8000 में अगर इतना जोड़ेंगे, ठीक है, तो लगभग 10,022 आ जाएगा। तो आज से 10,022 साल पहले किरथर और सुलेमान पहाड़ी के बीच में जो जगह है मेहरगढ़, यहाँ पर गेहूं और जौ का उत्पादन सबसे पहले चालू हुआ था। तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर ये जो सिंधु नदी है ना, इसको ये जल मिलता था, तो यहाँ का जो क्षेत्र था वो बहुत ही उपजाऊ था, तो गेहूं और जौ का उत्पादन होता था। उसके बाद बोल रहा था कि मध्य भारत में ना एक पहाड़ी है, विंध्य के पहाड़ी है, तो ढूंढिए, तो ये है विंध्य की पहाड़ी, इसको विंध्याचल की पहाड़ी भी बोलते हैं। उसके बाद बोल रहा था नॉर्थ ईस्ट, ठीक है, नॉर्थ है ये ईस्ट है, तो नॉर्थ ईस्ट तो क्या होगा, इस दिशा में रहेगा, तो इसको बोलेंगे हिंदी में क्या, उत्तर पूर्व, ये उत्तर और ये पूर्व, तो उत्तर पूर्व क्या रहेगा, बीच में रहेगा। तो उत्तर पूर्व में क्या, गारो की पहाड़ियों का पता लगाइए, तो गारो के पहाड़ियां क्या है, ये है। गारो के पहाड़ियों का खासियत क्या है ना कि ये मेघालय में है, और क्या है, यहाँ पर मुख्यतः गारो आदिवासी रहते हैं, मुख्यतः गारो आदिवासी रहते हैं। उसके बाद विंध्य पहाड़ी के बारे में बात करें तो इसे है ना, इसे ऐतिहासिक रूप से उत्तर भारत, ये क्या है, ये उत्तर भारत है, ठीक है, और ये क्या है, दक्षिण भारत है। तो उत्तर भारत और दक्षिण भारत के बीच का विभाजक माना जाता है, ठीक है, ऐतिहासिक रूप से। तो मैप में क्या देख रहे हैं, यहाँ पर विभिन्न पहाड़ियों के बारे में बताया गया, ठीक है, सतपुड़ा के पहाड़ी हो गया, विंध्य के पहाड़ी हो गया, गारो के पहाड़ियां हो गया, ये सब के बारे में बताया गया, ठीक है। और क्या बताया गया, यहाँ पर देख सकते हैं कि ढेर सारा नदी है, ठीक ना, खाली नदी ही नदी है। इतिहास में भी आपको पढ़ना है, भूगोल में भी पढ़ना है नदी के बारे में। इतिहास में इसलिए पढ़ना है ना कि नदी के किनारे ही ना, नदी के किनारे ही बहुत सारे नगर शहर और गाँव का विकास हुआ था, ठीक है, वहीं पर बसे थे नदी के किनारे। आपको पता ही है पानी का क्या क्या इस्तेमाल है, बिना पानी के जीवन क्या शून्य है। तो चलिए नदी के बारे में पढ़ लेते हैं, ये बहुत ही काम आने वाला है। देखिए सबसे पहले पढ़ते हैं सिंधु नदी के बारे में। तो देखिए सिंधु नदी यहाँ से नहीं निकलता, ठीक है, सिंधु नदी निकलता है तिब्बत में एक मानसरोवर झील है, ठीक है, ये जो क्षेत्र देख रहे हैं ना, ये क्या है, ये तिब्बत है। तिब्बत पे चाइना अधिकार कर लिया है तो चाइना के क्षेत्र में आ गया है, तो इसको चाइना भी बोल सकते हैं और तिब्बत भी बोल सकते हैं। तो देखिए तिब्बत में एक मानसरोवर झील है, ठीक है, तो यहाँ से निकलता है, यानी यहाँ से निकलती है क्या, सिंधु नदी, ठीक है, और गिरती कहाँ है, अरब सागर में गिरती है। तो देखिए यहाँ पर क्या है, अरब सागर। तो यहाँ से निकल रहे थे मानसरोवर झील से, ठीक है, यहाँ से एक और नदी निकलता है जिसको बोलते हैं क्या, ब्रह्मपुत्र नदी, ठीक है, देख सकते हैं यहाँ पर ब्रह्मपुत्र नदी यहाँ पर। और ये बहते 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 क्या है, ये बांग्लादेश चले गए। ये जो क्षेत्र देख रहे हैं ना, ये क्या है, दूसरा देश है बांग्लादेश। तो बांग्लादेश चले गए और फिर क्या, फिर यहाँ से बहते बहते फिर कहाँ, बंगाल की खाड़ी में क्या गिर जाएगी। तो जहां से निकलती है ना उसको बोलते हैं उद्गम स्थल, ठीक है, उद्गम स्थल। तो सिंधु नदी और ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम स्थल हो गया तिब्बत में स्थित मानसरोवर झील। अब आपसे पूछेगा नहीं कि सिंधु नदी की सहायक नदियां कितनी हैं, सहायक नदियों के नाम लिखें। तो देखिए सहायक नदी कहते हैं ना कि वैसी छोटी नदी जो किसी बड़ी नदी में मिल जाती है, तो उन छोटी नदियों को कहते हैं सहायक नदी। तो देख सकते हैं कि यहाँ पर ये क्या, ये सिंधु नदी है, इसमें ढेर सारा नदी क्या हो रहा है, मिल रहा है। तो ये सारे जो नदी है ना, इस सबको बोलेंगे कि ये सिंधु नदी की सहायक नदियां हैं। तीन नदियों का नाम आपको क्रम अनुसार याद करना। तो देखिए सबसे ऊपर है झेलम नदी, फिर चिनाब नदी, फिर रावी नदी, फिर व्यास नदी और फिर है अंत में सतलुज नदी, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पर झेलम नदी, चिनाब नदी, रावी नदी, व्यास नदी, फिर अंत में है सतलुज नदी। नदियों से रिलेटेड ढेर सारे सवाल पूछे जाएंगे। तो देखिए सिंधु नदी और ब्रह्मपुत्र नदी से क्या सवाल पूछा जाता है? सवाल पूछा जाता है ना कि भारत से बहने वाले या भारत में बहने वाली वैसी कौन सी दो नदी है जो लंबाई में लगभग बराबर है? तो क्या हो जाएगा, सिंधु नदी और ब्रह्मपुत्र नदी, ठीक है। सिंधु नदी यहाँ से निकल रही थी और फिर क्या यहीं से ब्रह्मपुत्र नदी निकल रही थी। तो सिंधु नदी की लंबाई की बात करें तो इसकी लंबाई है 2880 किलोमीटर और ब्रह्मपुत्र नदी की लंबाई है 2900 किलोमीटर, ठीक है। तो ये जो सिंधु नदी की लंबाई है 2880 किलोमीटर, तो इसको लगभग लगभग मान सकते हैं 2900 यानी 2900 किलोमीटर लगभग लगभग मान सकते हैं। तो इस प्रकार से सिंधु नदी और ब्रह्मपुत्र नदी की लंबाई लगभग बराबर है। और पूछा जाता है ना कि वैसी कौन सी तीन नदियां हैं, भारत की वैसी कौन सी तीन नदियां हैं जो हिमालय को पार करके आती है। तो पहला क्या हो गया, सिंधु नदी, दूसरा हो गया ब्रह्मपुत्र नदी। हिमालय देखिए यहाँ यहाँ पर है, यहाँ पर। तो हिमालय को पार करके भारत में आने वाली तीन नदियां हैं। पहला हो गया सिंधु नदी, दूसरा हो गया ब्रह्मपुत्र नदी और तीसरा हो गया क्या, सतलुज नदी। देखिए ये है ना, ये जो सतलुज नदी है ये भी हिमालय को पार करके आती है। और आपसे क्या पूछेगा कि सतलुज नदी से कौन सा नहर निकाला गया? तो देखिए सतलुज नदी से ना क्या कौन सा नहर निकाला गया? इंदिरा गांधी कैनाल निकाला गया, इंदिरा गांधी नहर, ठीक है। और देखिए ये मुख्यतः किसको सिंचित करता है? ये मुख्यतः ये क्या है, कौन सा राज्य है? राजस्थान। तो राजस्थान को मुख्यतः ये सिंचित करता है, कौन? नहर, ठीक है, इंदिरा गांधी कैनाल। तो अगर आपसे पूछे कि इंदिरा कैनाल में या इंदिरा गांधी कैनाल में किन दो नदियों का पानी आता है, ठीक है, अगर ऑप्शन में सतलुज नदी रहेगा तो उसको टिक मारेंगे, और कभी-कभी दोनों भी दे देता है, सतलुज नदी और व्यास नदी भी, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं कि ये सतलुज नदी है और इसमें क्या हो रहा है, व्यास नदी मिल जा रहा है, तो पानी क्या आएगा, दोनों का आएगा। तो इसको बनाएंगे ऑप्शन से। अगर खाली सतलुज नदी रहेगा तो खाली सतलुज नदी में टिक मारेंगे, अगर दोनों रहेगा तो दोनों ऑप्शन हो जाएगा। और सिंधु नदी से क्या सवाल पूछता है, तो देखिए एक पूछता है सिंधु जल समझौता से। सिंधु जल समझौता हुआ था 1960 में। इसके अनुसार क्या है, ऊपर का जो नदी देख रहे हैं ना तीन गो, सिंधु नदी, एक क्या है, सिंधु नदी है, तो सिंधु नदी हो गया, झेलम नदी और चिनाब नदी, इसका पानी जो है ना उसका 80% पानी वो पाकिस्तान इस्तेमाल करेगा और जो 20% बचा वो भारत इस्तेमाल करेगा। ऊपर के तीन नदियों को छोड़ करके जो नीचे का तीन नदी है, रावी नदी, व्यास नदी और सतलुज नदी, इसका 80% पानी भारत इस्तेमाल करेगा और 20% पानी पाकिस्तान इस्तेमाल करेगा। इसी समझौता को बोलते हैं सिंधु जल समझौता। तो ये हुआ था 1960 में। अब देखिए, अब ब्रह्मपुत्र नदी आते हैं, ये कहाँ से निकलता है? मानसरोवर झील से, ये आपको बता चुके हैं। इसको अलग अलग नामों से पुकारा जाता है। तिब्बत में पुकारा जाता है यारलुंग त्संगपो से। किस नाम से पुकारा जाता है? यारलुंग त्संगपो। और कहाँ से प्रवेश कर रहा है? तो देखिए ये कौन सा राज्य है भारत का? अरुणाचल प्रदेश है। उसके बाद ये जो राज्य है ना, ये राज्य, ये राज्य कौन सा है? असम है। तो देखिए ब्रह्मपुत्र नदी भारत में प्रवेश करता है अरुणाचल प्रदेश से। तो सवाल पूछा जाता है कि ब्रह्मपुत्र नदी भारत के किस राज्य से प्रवेश करती है? तो अरुणाचल प्रदेश से। और पूछता है कि ब्रह्मपुत्र नदी भारत के कितने राज्यों से गुजरती है? तो दो राज्यों से गुजरती है। ये हो गया अरुणाचल प्रदेश और ये क्या हो गया, ये इलाका हो गया असम। उसके बाद देखिए अभी क्या बता रहे थे, मानसरोवर झील से निकलती है तो तिब्बत में इसे पुकारा जाता है यारलुंग त्संगपो से। जब ये अरुणाचल प्रदेश में इन करता है ना तो इसको पुकारा जाता है सियांग या दिहांग से, ठीक ना, दोनों नामों से पुकारा जाता है, सियांग या दिहांग। और भारत में ऐसे जनरली जाना जाता है ब्रह्मपुत्र नदी से। उसके बाद देखिए, उसके बाद पढ़ते हैं गंगा नदी के बारे में। तो गंगा नदी इधर से निकल रहा है, इधर से ऐसे ऐसे बहते बहते चला गया बांग्लादेश, ठीक है, और कहाँ गिर जाता है? बंगाल की खाड़ी में।
तो देखिए, गंगा नदी से बहुत सारा सवाल पूछा जाता है। पहला सवाल पूछा जाता है कि यह किस राज्य से निकलती है? तो ये कौन सा राज्य है? उत्तराखंड। तो उत्तराखंड से निकलती है और कहाँ गिरती है? बंगाल की खाड़ी में। उसके बाद पूछा जाता है कि गंगा नदी भारत के किन किन राज्यों से होकर गुजरती है। तो देखिए, ये रहा उत्तराखंड, उत्तराखंड से निकली, उसके बाद कहाँ से कहाँ गई? ये यूपी गई, फिर बिहार गई, और उसके बाद है ना झारखंड के कोना से गुजरती है। देख रहे हैं झारखंड, इसके यहाँ से कोना से गुजरती है, ठीक है। यहाँ पर झारखंड नहीं है, बिहार के जस्ट नीचे रहेगा, आपको बस दिखाने के लिए यहाँ दिखा रहे हैं। तो गंगा नदी निकलती है उत्तराखंड से, फिर जाती है यूपी में, फिर जाती है बिहार में, ठीक है। और कुछ पोर्शन है ना, कुछ पोर्शन ऐसे किनारे से जाती है, किससे? झारखंड से। उसके बाद क्या, उसके बाद ये पोर्शन देख रहे हैं, ये क्या है? ये क्या है? पश्चिम बंगाल है। तो पश्चिम बंगाल हो गया। तो कितने राज्य हो गया? उत्तराखंड, यूपी यानी उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल। इस प्रकार से गंगा नदी भारत के पांच राज्यों से होकर गुजरती है। उसके बाद पूछता है गंगा नदी की कुल लंबाई। कुल का मतलब क्या है? यहां से लेकर जो भारत में इसका लंबाई है, ठीक है, भारत में इसका लंबाई है, उसके बाद ये है ना, ये बांग्लादेश में जो लंबाई है, तो वो टोटल पूछ रहा है। तो गंगा नदी की कुल लंबाई है 2525 किलोमीटर। कितना? 2525 किलोमीटर। अगर पूछेगा कि भारत में गंगा नदी की कुल लंबाई कितना है, तो हो जाएगा 2510 किलोमीटर, ठीक है। कहाँ से? यहाँ से, ठीक है, ये पश्चिम बंगाल, उसके बाद यहाँ, उसके बाद ये वाला पोर्शन जो भारत में बहता है ना, जो भारत में बहती है गंगा नदी, तो भारत में गंगा नदी की कुल लंबाई है 2510 किलोमीटर। अगर बिहार की बात करें तो बिहार में गंगा नदी की लंबाई है 445 किलोमीटर, ठीक है। तो अगर बिहार में गंगा नदी की लंबाई अगर आप याद नहीं करना चाहते तो ठीक है, लेकिन कुल लंबाई आपको याद करना ही पड़ेगा। और भारत में लंबाई कितना है, ठीक है, गंगा नदी का, ये आपको याद करना ही पड़ेगा। तो गंगा नदी क्या भारत में बहने वाली सबसे लंबी नदी है। तो देखिए गंगा नदी कहाँ से निकलती है? गंगोत्री से निकलती है, जिसको गोमुख भी कहते हैं। गंगा नदी है ना, दो नदियों के मिलने से बनता है, अलकनंदा नदी और भागीरथी नदी। तो सवाल पूछता है कि गंगा नदी किन दो नदियों के मिलने से बनती है? तो अलकनंदा नदी और भागीरथी नदी। अब देखिए ये गंगा नदी तो पढ़ लिए, ठीक है, ये गंगा नदी इस तरह से बहते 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 कहाँ चले गए? बांग्लादेश चले गए। तो बांग्लादेश में इसको पद्मा के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? पद्मा के नाम से जानते हैं। तो इधर से देखिए, इधर से ब्रह्मपुत्र नदी आ रही है, ठीक है। तो ब्रह्मपुत्र नदी को बांग्लादेश में जमुना के नाम से जानते हैं। तो इसको बड़ा बना के दिखाते हैं, ठीक है। मान लेते हैं कि बांग्लादेश में ये गंगा नदी गई, ठीक है, तो पद्मा के नाम से जानते हैं। इधर से आ रही है ब्रह्मपुत्र नदी, ठीक है, तो ब्रह्मपुत्र नदी को जानते हैं बांग्लादेश में जमुना के नाम से। तो ये पद्मा और जमुना यानी गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी मिलती है, तो, इस, तो एक जो नया धारा का निर्माण होता है उसको कहते हैं मेघना, ठीक है।
तो देखिए ये पोर्शन क्या हो गया, ये जो है ना, ये दोनों धारा जो मिल गया, गंगा नदी की धारा ब्रह्मपुत्र नदी की धारा, तो इसको कहेंगे मेघना। तो मेघना यहाँ पर गिरती है ना, तो दोनों नदी है ना गाद इकट्ठा करके लाती है। तो यहाँ पर गाद क्या होता है, जम जाता है, ठीक है, गाद जम जाता है। और भारत में भी और बांग्लादेश में भी, इस पोर्शन में भारत और बांग्लादेश दोनों में। और इस क्षेत्र में ना मैनग्रोव वन उगता है, तो इसी को कहते हैं सुंदरवन का डेल्टा। तो पूछेगा कि सुंदरवन का डेल्टा किन दो नदियों के कारण बनता है, तो गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी के कारण बनता है। आपसे पूछेगा गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है, तो कौन सी है, यमुना नदी। यमुना नदी कहाँ से निकलती है, देखिए यहाँ से निकल रही है। तो ये राज्य कौन सा है, उत्तराखंड। तो यमुना नदी निकलती है उत्तराखंड से, उत्तराखंड के यमुनोत्री से। यमुना नदी को कलिदंजा और कालिंदी नदी भी कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं, कलिदंजा और कालिंदी नदी, क्योंकि ये कालिंद पर्वत से निकलती है, ठीक है। और अगर बात करेंगे कि ये कौन-कौन से राज्यों से गुजरती है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, ये उत्तराखंड से गुजरती है, हरियाणा से गुजरती है और उत्तर प्रदेश से गुजरती है, ठीक है। उत्तराखंड हो गया, उसके बाद यहाँ पर है ना, यहाँ पर हरियाणा है, हरियाणा से गुजरती है, उसके बाद कहाँ से, यूपी से गुजरती है। तो पूछेगा अगर कि यमुना नदी किन राज्यों से को गुजरती है, तो हो जाएगा उत्तराखंड, हरियाणा और उत्तर प्रदेश। और पूछेगा कि कितने केंद्र शासित प्रदेशों से होकर गुजरती है, तो हो जाएगा दिल्ली। गंगा नदी, ठीक है, ये पोर्शन देख रहे हैं, उसके बाद ये पोर्शन क्या है, ये पोर्शन यमुना नदी। तो देख रहे हैं कि यहाँ पर क्या है, दोनों नदी मिल जा रही है। तो ये कहाँ मिलती है, प्रयागराज में मिलती है। इसका पुराना नाम क्या है, इलाहाबाद। अब देखिए, अब यमुना नदी की सहायक नदी कौन सी है, यमुना नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी चंबल नदी है, ठीक है। देख सकते हैं ये चंबल नदी बड़ी सी, ये यमुना नदी में मिल जा रही है। तो यमुना नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है चंबल नदी। देखिए यहाँ पर और क्या इंपॉर्टेंट चीज बताया गया था, सबसे पहले चावल उपजाया गया वे स्थान विंध्य के उत्तर में स्थित थे, उत्तर में। तो देखिए विंध्य पहाड़ी के ऊपर, ऊपर यानी उत्तर में एक जगह था जिसका नाम था लोहुरा देव, ठीक है, वहां पर चावल का खेती सबसे पहले हुआ था 8000 साल पहले। अब देखिए यहाँ पर अब आते हैं आगे, देखिए ये जो नर्मदा नदी दिख रहा है और ये सोन नदी दिख रहा है, तो नर्मदा नदी और सोन नदी अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती है। कहाँ से निकलती है, अमरकंटक की पहाड़ी से। अमरकंटक की पहाड़ी कहाँ है, मध्य प्रदेश में है। जो बीच वाला पोर्शन देख रहे हैं ना, वो मध्य प्रदेश है। तो नर्मदा नदी और सोन नदी निकलती है अमरकंटक की पहाड़ी से। अमरकंटक की पहाड़ी के पास ना विंध्य पहाड़ी और सतपुड़ा के पहाड़ी मिलती है, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पर क्या महानदी है, तो महानदी छत्तीसगढ़ के सिहावा पर्वत से निकलती है, छत्तीसगढ़ के सिहावा पर्वत से, और कहाँ गिरती है? बंगाल की खाड़ी। तो इधर से निकलेगी, इधर इधर बहते बहते बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। उसके बाद यहाँ देख रहे हैं सोन नदी थी ना, ये सोन नदी देख रही है, ऐसे बहते बहते गंगा नदी में मिल जाती है। तो सोन नदी किसकी सहायक नदी है? गंगा नदी की। उसके बाद यहाँ पर ऑब्जर्व क्या कर रहे हैं कि ये जो पोर्शन है यहाँ पर, यहाँ से क्या हो रहा है, यहाँ से तीन नदी निकल रहा है, एक नदी इधर, एक नदी ऊपर और एक नदी इधर, ठीक है, ये पोर्शन से। ठीक है, नर्मदा नदी और ताप्ती नदी से कई सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है, आपको ऑप्शन दे देगा और बोलेगा कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी है जो क्या, जो पूरब से पश्चिम की ओर बहती है। तो देखिए पूरब से पश्चिम की ओर बहती है नर्मदा नदी और ताप्ती नदी। फिर आपसे पूछेगा कि नर्मदा नदी और ताप्ती नदी के बीच में कौन सा पहाड़ी है? कौन सा पहाड़ी है? सतपुड़ा की पहाड़ी है, सतपुड़ा की पहाड़ी। ये कौन सा राज्य है? ये कौन सा राज्य है? महाराष्ट्र। देखिए अगर कोई दो पहाड़ या पहाड़ी के बीच से अगर नदी बहती है ना, तो इसको कहते हैं रिफ्ट घाटी या द्रोणी कहते हैं। तो आपसे पूछेगा क्या? पूछेगा कि भ्रंश द्रोणी से होकर कौन सी नदी बहती है? तो कौन सी नदी बहती है? नर्मदा नदी बहती है और ताप्ती नदी बहती है। ठीक है, नर्मदा नदी से एक और सवाल पूछा जाता है, नर्मदा नदी के द्वारा कौन सा जलप्रपात बनाया जाता है? तो देखिए नर्मदा नदी मध्य प्रदेश में एक जगह है जबलपुर, ठीक है, तो वहां पर ऊंचाई से गिरती है और एक जलप्रपात का निर्माण करती है जिसका नाम है धुआंधार जलप्रपात। धुआंधार जलप्रपात को एक और नाम दिया गया है कपिल धारा जलप्रपात। देखिए अब बढ़ते हैं दक्षिण भारत की नदी की ओर। तो देखिए दक्षिण भारत की नदियां हैं गोदावरी नदी, कृष्णा नदी, तुंगभद्रा नदी, पेन्नार नदी, कावेरी नदी, इस तरह से और भी ढेर सारी नदियां हैं, ठीक है, और भी ढेर सारी नदियां हैं। लेकिन यहाँ पर जो नदी के बारे में पढ़ना है उसी के बारे में पढ़ाते हैं, जैसे जैसे नदी आता जाएगा उसी के बारे में पढ़ते जाएंगे। देखिए सबसे पहले पढ़ते हैं गोदावरी नदी। गोदावरी नदी से रिलेटेड ढेर सारा सवाल पूछा जाता है। सबसे पहले इसका लंबाई पूछा जाता है। इसकी लंबाई है एक हजार चार सौ पैंसठ किलोमीटर। ये दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी है। और क्या सवाल पूछा जाता है? देखिए यहाँ से ऐसे निकल रही है गोदावरी नदी और ऐसे गिर रही है। कहाँ गिर रही है तो दिखाई पड़ रहा है बंगाल की खाड़ी में, लेकिन किस राज्य से निकल रही है? देखिए आपको है ना भारत का मैप है ना अच्छे से पता होना जरूरी है कि कौन सा राज्य कहाँ पर है और कहाँ केंद्र शासित प्रदेश है। तो ये राज्य कौन सा है? महाराष्ट्र है। तो गोदावरी नदी निकलती है कहाँ से? महाराष्ट्र से निकलती है। महाराष्ट्र के त्र्यंबकेश्वर की पहाड़ी से निकलती है। तो नासिक के पास जो त्र्यंबकेश्वर की पहाड़ी है उससे गोदावरी नदी निकलती है। किस राज्य से निकलती है? महाराष्ट्र से। कहाँ गिरती है? बंगाल की खाड़ी में। गोदावरी नदी से एक और इम्पोर्टेंट सवाल पूछा जाता है, इसको ध्यान से सुनिएगा नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगा। अगर आपसे पूछे कि वृद्ध गंगा किसको कहते हैं? तो वृद्ध गंगा कहते हैं गोदावरी नदी को, ठीक है। अगर आपसे पूछे दक्षिण की गंगा कैसे कहते हैं, दक्षिण की गंगा, तो हो जाएगा गोदावरी नदी। लेकिन अगर आपसे पूछे दक्षिण भारत की गंगा किसे कहते हैं, तो दक्षिण भारत की गंगा कहते हैं कावेरी नदी को। और गोदावरी नदी से रिलेटेड क्या सवाल पूछेगा कि गोदावरी नदी भारत के किन किन राज्यों से होकर बहती है। अब पढ़ते हैं कृष्णा नदी के बारे में। देखिए ये कृष्णा नदी इधर से निकल रही है, इधर से निकल रही है और गिर रही है, ठीक है। कहाँ गिर रही है पता है? बंगाल की खाड़ी में। किस राज्य से निकल रही है? महाराष्ट्र से, ठीक है। ये पोर्शन क्या है? महाराष्ट्र ही तो है। तो कृष्णा नदी निकल रही है महाराष्ट्र से, महाराष्ट्र के महाबलेश्वर पर्वत से। कौन पर्वत से? महाबलेश्वर पर्वत से। और आपसे क्या पूछेगा, कृष्णा नदी भारत के किन किन राज्यों से होकर गुजरती है? तो महाराष्ट्र से गुजरती है, ये पोर्शन हो गया महाराष्ट्र। उसके बाद क्या कर्नाटक से होकर गुजरती है, ठीक है। उसके बाद क्या तेलंगाना से होकर गुजरती है और आंध्र प्रदेश से होकर गुजरती है। तो कृष्णा नदी भारत के चार राज्यों से होकर गुजरती है, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश। जो मेन इंपॉर्टेंट है वो पढ़ लेते हैं सबसे पहले कावेरी नदी। तो देखिए कावेरी नदी कहाँ से निकल रही है, ये कौन सा पोर्शन है, ये कौन सा राज्य है? कर्नाटक है। और ये कौन सा राज्य है? तमिलनाडु है। तो देखिए कावेरी नदी निकलती है कहाँ से? कर्नाटक से निकलती है, कर्नाटक के ब्रह्मगिरी पर्वत से। कौन पर्वत से? ब्रह्मगिरी पर्वत। फिर कहाँ? फिर कर्नाटक से निकली और फिर कहाँ चले गए? तमिलनाडु राज्य में चले गए और फिर गिर जाती है बंगाल की खाड़ी में। तो कावेरी नदी से सवाल क्या पूछता है? ये तो आपको एक सवाल बता ही दिए थे। कावेरी नदी को दक्षिण भारत की गंगा कहते हैं, दक्षिण भारत की गंगा, और गोदावरी नदी को कहते हैं दक्षिण की गंगा। तो कावेरी नदी से एक और सवाल क्या पूछता है, कावेरी नदी जल विवाद किन दो राज्यों के बीच में है? तो जिससे बहेगा उसी से विवाद होगा। तो कर्नाटक से निकल रही है, तमिलनाडु में जा रही है, तो वो जल विवाद होगा, कावेरी नदी जल विवाद कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में। अब देखिए ये तुंगभद्रा नदी, तुंगभद्रा नदी किसमें मिल रही है? कृष्णा नदी में। तो कृष्णा नदी की सहायक नदी कौन है? तुंगभद्रा नदी, ठीक है। तुंगभद्रा नदी दो नदियों के मिलने से बना है, तुंग नदी और भद्रा नदी। तो तुंगभद्रा नदी कहाँ से निकलती है? ये कौन सा राज्य है? कर्नाटक है। तो तुंगभद्रा नदी कर्नाटक से निकलती है और आंध्र प्रदेश और तेलंगाना से होकर बहते हुए, ठीक है, कृष्णा नदी में मिल गई और फिर बंगाल की खाड़ी में क्या होगा? गिर जाएगी।
अब बढ़ते हैं पेन्नार नदी की ओर। ठीक है, ये पेन्नार नदी कहाँ गिरेगी? बंगाल की खाड़ी में गिरेगी। ठीक है, ये कहाँ से निकलती है? ये दक्कन के पठार से निकलती है। और पहाड़ी की बात करें तो नंद दुर्ग पहाड़ी से निकलती है। तो पेन्नार नदी निकलती है नंद दुर्ग पहाड़ी से, ठीक है, और कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में वो बहती है। ये जो किनारे वाला पोर्शन देख रहे हैं ये, इसको बोलते हैं क्या? पूर्वी घाट। और ये जो पोर्शन दिख रहा है इसको बोलते हैं पश्चिमी घाट, ठीक है। यहाँ पर अगर ऐसे बात करेंगे तो इधर क्या होता है? ईस्ट होता है पूरब, इधर होता है वेस्ट, पश्चिम, इसलिए इसको बोलते हैं पश्चिमी घाट और इधर इसको बोलते हैं पूर्वी घाट। भारत के लेफ्ट साइड में क्या है? अरब सागर है, राइट साइड में बंगाल की खाड़ी, और नीचे क्या है? ये जो पोर्शन देख रहे हैं नीचे पानी वाला पोर्शन, ये है हिंद महासागर। तो तीन तरफ से भारत जल स्रोतों से घिरा हुआ है। देखिए अब जो भी बचा हुआ आप वो, वो भी पढ़ लेते हैं। तो देखिए ये क्या थार लिखा हुआ है, ठीक है, थार। तो थार क्या है? थार भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान है। किस राज्य में है? तो ये राज्य कौन सा है? ये राज्य राजस्थान है। तो राजस्थान में अरावली पर्वत है और तो इस तरफ क्या है? इस तरफ पूरा का पूरा रेगिस्तान है, थार रेगिस्तान। तो अगर आपसे पूछे कि थार रेगिस्तान भारत के किस राज्य में है, तो हो जाएगा राजस्थान। नदी के बारे में पढ़ना बहुत जरूरी था, तो इसमें नदी पढ़ लें। ये जो नदी पढ़े हैं ये आपको बहुत ही काम आएगा आगे भी, जब तक आप पढ़ाई करते रहेगा तब तक काम आएगा।